तो गाइस आज तो बहुत ही ज़्यादा बड़ी दिक्कत हो चुकी है। मेरी पूरी की पूरी hulk फैमिली उस लावा के ऊपर फंस चुकी है।
पापा पापा मुझे बचाओ।
अरे बेटा हमें बचा लो हम लावा में गिर जाएँगे।
तो गाइस अभी आप देख सकते हो मेरी पूरी की पूरी फैमिली उस वैन के ऊपर है और वो वैन कभी भी लावा में गिर सकती है। मुझे कैसे भी करके अपनी फैमिली को वहाँ तक जंप करके बचाना पड़ेगा। पर गाइस अभी मेरा जंप बहुत ही छोटा है। मैं तो बहुत ही ज़्यादा छोटे छोटे जंप कर रहा हूँ और गिर भी जा रहा हूँ। अगर मैंने यहाँ से जंप किया तो मैं खुद जाकर लावा में गिर जाऊँगा। क्या करूँ क्या करूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा।
हमें बचा लो हमें बचा लो मुझे बहुत डर लग रहा है।
अरे काइजर मुझे क्या करना चाहिए? मुझे तो बिल्कुल समझ नहीं आ रहा।
मेरी बात सुनो बच्चे इधर आओ।
अरे थॉर तुम।
तुम अपनी फैमिली को बचाना चाहते हो उसके लिए तुम्हें खतरनाक जंप करना सीखना पड़ेगा। और अगर तुम इस hulk की मुंडी को पंच मारते हो तो तुम अपग्रेड हो सकते हो और तुम्हारा जंप मीटर भी बढ़ेगा।
क्या सही में ऐसा हो सकता है?
हाँ ऐसा हो सकता है। जल्दी जल्दी इसको पंच मारो।
ओके तो काइजर मुझे अपनी फैमिली वालों को बचाना है। उसके लिए मुझे इस hulk पर पंच मारना पड़ेगा ताकि मैं अपग्रेड हो सकूँ। तो इसको एक खतरनाक सा पंच मारते हैं। थ्री टू वन ये ले। और काइजर ये क्या? उस खतरनाक से hulk हेड को पंच मारने के बाद मैं तो यहाँ पर एक खतरनाक hulk में अपग्रेड हो चुका हूँ। मेरी मुंडी तो देखो कितनी ज़्यादा बड़ी हो चुकी है और मुझे बहुत ही ज़्यादा पावरफुल भी फील हो रहा है। मुझे लगता है अब मैं जंप कर पाऊँगा।
बच्चे पहले यहाँ पर ट्रायल कर लो तुम कितना दूर जा पा रहे हो।
मुझे ट्रायल करने की ज़रूरत नहीं है मैं डायरेक्ट अपनी फैमिली वालों को बचा कर रहूँगा।
हमें बचा लो हमें बचा लो।
तुम टेंशन मत लो मैं तुम्हें बचाने आ रहा हूँ। ये क्या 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 क्या? अरे ये क्या? मैं तो लावा में गिर गया।
बच्चे टेंशन मत लो तुम्हें लावा से अब कुछ नहीं होने वाला।
hulk हमें जल्दी बचा लो ये ट्रक तो नीचे जा रही है हमें बचाओ हमें बचाओ।
अरे काइजर मेरे पास टाइम बहुत ही ज़्यादा कम है क्योंकि जो वो वैन है वो धीरे धीरे नीचे जाती हुई जा रही है। तो मुझे जल्दी से जल्दी और भी अपग्रेड होना पड़ेगा एक खतरनाक से hulk में ताकि मैं एक बड़ा सा जंप करके अपनी फैमिली वालों को बचा सकूँ। उसके लिए मुझे और भी hulk की मुंडियों को ढूंढ के उनको पंच करना पड़ेगा। तो जल्दी जल्दी चलते हैं और भी hulk की मुंडिया ढूंढते हैं। लेट्स गो तो काइजर अभी मुझे चाहिए एक और hulk की मुंडी ताकि मैं उस पर पंच मार के अपग्रेड हो सकूँ। और वो मुंडी मुझे देने वाला है कैप्टन अमेरिका।
जी हाँ बच्चे, मैं तुम्हें ये मुंडी ज़रूर दूँगा पंच करने के लिए, पर उससे पहले तुम्हें एक चैलेंज करना होगा।
क्या चैलेंज है?
चैलेंज बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, यहाँ पर बहुत सारे hulk खड़े हैं।
ये सारे के सारे hulk क्ले से बने हुए हैं, पर इन सारे के सारे क्ले हल्कों के बीच में एक रियल hulk है। अगर तुमने उस रियल hulk को पाँच मिनट के अंदर ढूंढ लिया तो मैं तुम्हें ये मुंडी दे दूँगा। तो क्या तुम ये कर सकते हो?
क्या पांच मिनट में रियल hulk को ढूंढना पड़ेगा? यहाँ पर तो सही में बहुत ज्यादा hulk है।
चलो टाइमर शुरू करते हैं।
अरे रुको रुको गाइस, जल्दी जल्दी comment कर दो गुड लक hulk. अगर आप चाहते हो मैं जल्दी से उस रियल hulk को ढूंढ लूं तो गुड लक hulk comment करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो जल्दी जल्दी comment करो, मैं बिल्कुल तैयार हूँ।
ओके थ्री टू वन, पांच मिनट का टाइमर होता है स्टार्ट।
चलो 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 फटाफट से असली hulk को हमें ढूंढना पड़ेगा। ये तो क्ले से बना हुआ है, ये भी क्ले से बना हुआ है, ये भी क्ले से बना हुआ है। मुझे जल्दी से जल्दी सारे के सारे hulk को research करना पड़ेगा। ये भी क्ले से बना हुआ है, असली hulk कहां पर होने वाला है? ये सारे के सारे hulk तो क्ले से बने हुए, असली hulk किधर है मुझे तो समझ नहीं आ रहा। कहां पर है ये? क्या नहीं, ये भी क्ले से बना हुआ है। मुझे जल्दी से जल्दी असली hulk को ढूंढना पड़ेगा। कहां पर है, कहां पर है, कहां पर है?
बच्चे जल्दी करो, टाइम बहुत ही कम है।
अरे यार कैप्टन अमेरिका ढूंढ तो रहा हूं, कहां पर है असली hulk? ये वाला है क्या? नहीं ये भी नकली है, तेरी ऐसी की तैसी। मुझे तो समझ नहीं आ रहा असली hulk इनमें से कौन सा होने वाला है। रुक जाओ, अक्कड़ बक्कड़ बब्बे पो, अस्सी नब्बे पूरे सौ, सौ में से निकला धागा, चोर निकल के भागा। मुझे लगता है यही असली hulk है। नहीं ये भी क्ले ही है। मुझे जल्दी से जल्दी कैसे भी करके असली hulk को ढूंढना पड़ेगा। रुक जाओ, अब यहां से हम गिनती गिनने वाले हैं। मेरा फेवरेट नंबर है फिफ्टीन, तो जिस पर भी फिफ्टीन आएगा वो असली hulk हो सकता है। तो one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen. तो गाइस मुझे लगता है ये असली hulk है। क्या ये असली है? असली है क्या? असली है क्या? नहीं ये भी असली नहीं है, ये भी क्ले से बना हुआ है। सारे के सारे hulk क्ले से क्यों बने हुए हैं?
बच्चे जल्दी करो, टाइम बहुत कम है।
अरे मुझे तो मिल नहीं रहा।
तुम कुछ भी चीज यूज कर सकते हो उनको ढूंढने के लिए।
क्या कुछ भी? मेरे पास एक आइडिया है। तो गाइस अभी मेरे पास एक खतरनाक सी मिनी गन आ चुकी है और इसका यूज करके हम हम उस असली hulk को ढूंढ कर रहेंगे। ये लो, सारे के सारे क्ले से बने हुए वाले hulk को मैं यहाँ पर खत्म कर दूंगा। असली hulk हमें जब तक नहीं मिल जाता मैं इन सबको मारता रहूंगा। इस पूरी लाइन में तो एक भी hulk नहीं निकला। ये लो, सबको खत्म कर दूंगा। जो भी असली hulk के सामने आ जाओ वरना तुम खत्म होने वाले हो। अब इस लाइन को खत्म करते हैं। ये लो, सारे के सारे hulk यहाँ पर मरने वाले। अब बारी इस लाइन की। या, ये लो। तो गाइस मैंने यहाँ पर सारी की सारी लाइंस खत्म कर दी है। अब ये सिर्फ आखिरी hulk की लाइन है, पक्का इसी लाइन में हमें वो मिलने वाला है। तो एक एक करके मारेंगे। अगर असली hulk हो तो सामने आओ, वरना मैं पूरा का पूरा तुम्हें पिघला के इस खतरनाक सी लेजर से खत्म करने वाला हूं। आ जाओ सामने, आ जाओ। हाँ मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा।
हाँ, रुक जाओ रुक जाओ, मैं ही असली hulk हूँ, मुझे कुछ मत करना।
और ये क्या, मुझे असली hulk मिल गया।
हाँ मैं ही हूँ असली hulk, मुझे कुछ मत करना,
बाकी के सारे के सारे हल्कों को हम यहाँ पर खत्म कर देंगे।
बहुत बढ़िया, तुमने असली hulk को ढूंढ लिया। ये hulk की मुंडी तुम्हारी हुई।
तो गाइस अभी मुझे यहाँ पर एक और hulk की मुंडी मिल चुकी है। फटाफट से इस पे मारते हैं पंच और हो जाते हैं अपग्रेड। थ्री टू वन ये ले। और गाइस यार ये क्या, इस खतरनाक से hulk को मारने के बाद मैं तो यहाँ पर बन चुका हूँ एक कैप्टन अमेरिका hulk. ये सही में बहुत ही खतरनाक है। और गाइस मेरे पास ये खतरनाक सी लेजर फेंकने की पावर भी आ चुकी है। इस लेजर की मदद से मैंने उस असली hulk को ढूंढा था और अब ये पावर मुझे ही मिल चुकी है। तो ये सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। मैं यहाँ पर बहुत ही ज्यादा strong हो चुका हूँ। तो देखते हैं क्या अब मैं अपनी फैमिली वालों को जंप करके बचा पाऊंगा। चलो फटाफट से चलते हैं और उनको बचा लेते हैं। मैं आ गया, मैं आ गया अपनी फैमिली वालों को बचाने। ये क्या, वो ट्रक तो बहुत ही ज्यादा नीचे पहुंच चुकी है।
hulk, hulk हमें बचा लो।
मुझे नहीं लगता मेरा बेटा मुझे बचा पाएगा, हम तो लावा में जाने वाले हैं।
पापा, पापा मुझे बचा लो।
अरे काइजर ये क्या, उनकी वैन तो बहुत ही ज्यादा नीचे पहुंच चुकी है, बिल्कुल लावा के पास। मुझे उनको जल्दी से जल्दी बचाना पड़ेगा। मुझे खतरनाक सा जंप करना पड़ेगा, वो भी पूरा रन अप लेके मुझे उन तक पहुंचना पड़ेगा। तो काइजर जल्दी जल्दी comment कर दो जंप, अगर आप चाहते हो मैं अपनी फैमिली को बचा लूं तो जल्दी जल्दी जंप comment करो। वन टू थ्री, आजा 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 आजा। और काइजर ये नहीं पहुंच पाया। मैं इस ट्रक के बहुत ही ज्यादा पास पहुंच गया था पर काइजर मैं उनको बचा नहीं पाया और ये ट्रक लावा के बहुत ज्यादा पास आ चुकी है। तो टाइम हमारे पास बहुत ही कम है, हमें जल्दी से जल्दी बहुत ही खतरनाक hulk में अपग्रेड होना पड़ेगा ताकि मैं जंप करके अपनी फैमिली वालों को बचा सकूं। टाइम बहुत ही कम है तो जल्दी जल्दी लाइक और सब्सक्राइब कर दो। अगर आप लाइक और सब्सक्राइब करोगे हमारे पास थोड़ा सा टाइम और मिलने वाला है अपने फैमिली वालों को बचाने का, तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना और अपन चलते हैं अपग्रेड होने। तो गाइस अगर हमें और भी अपग्रेड होना है तो हमें जाना पड़ेगा इस खतरनाक से स्कूल में, क्योंकि गाइस यहाँ पर है बहुत सारे टीचर्स जो कि मेरे से सवाल पूछने वाले हैं और अगर मैंने सारे के सारे सवालों का जवाब सही दिया तो मुझे वो खतरनाक सी hulk की मुंडी मिलने वाली है पंच करने के लिए। पर उस मुंडी और मेरे बीच में बहुत सारे टीचर्स और उनके सवाल हैं।
आओ आओ बच्चे, अगर तुम्हें वो मुंडी चाहिए तो सबके जवाब बिल्कुल सही देने पड़ेंगे।
सबके जवाब सही देना मतलब बहुत ही ज्यादा हार्ड होने वाला है।
तो बच्चे सबसे पहला क्वेश्चन तुम्हारा होने वाला है, एक क्रिकेट टीम में कितने प्लेयर्स होते हैं?
क्या एक क्रिकेट टीम में? ये तो बहुत ही इजी है, एक क्रिकेट टीम में 11 प्लेयर्स होते हैं।
बहुत बढ़िया, पहला जवाब सक्सेसफुल। अब दूसरे पे जाओ।
तो गाइस पहला सवाल तो बहुत ही ज्यादा इजी था, पर गाइस जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे सवाल और भी ज्यादा मुश्किल होते जाएंगे।
आओ आओ, तुम्हारा स्वागत है सेकंड क्वेश्चन पर। तो तुम्हारा क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे लार्जेस्ट डेजर्ट कौन सा है?
दुनिया का सबसे लार्जेस्ट डेजर्ट कौन सा है कौन सा है? जो गोवा में है वो है क्या? अरे नहीं, गोवा में तो पीछे कौन सा डेजर्ट है? हाँ, सहारा डेजर्ट।
बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही जवाब। तुम जा सकते हो थर्ड क्वेश्चन पे।
तो सर इसी के साथ मैंने दो क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही दे दिया है। धीरे धीरे हम बहुत ही पास पहुंचते जा रहे हैं उस हल्की मुंडी के पास।
मैं तुम्हें इतनी आसानी से वहां पर नहीं पहुंचने दूंगी। तुम्हारा अगला क्वेश्चन है, हमारी पूरी बॉडी में सबसे ज्यादा सेंसिटिव ऑर्गन कौन सा होता है?
मैं तो ये, ये, ये कौन सा सवाल है, मुझे क्या पता? मैं तो hulk हूँ, मुझे ह्यूमन की बॉडी में क्या पता। अरे गाइस ये क्या हो सकता है इसका आंसर? सबसे ज्यादा सेंसिटिव पार्ट हमारी बॉडी में क्या होता है? अगर गाइस अगर आपको इसका आंसर पता है तो फटाफट से comment करके बता दो। ये मुझे तो इसका आंसर बिल्कुल भी नहीं पता। जल्दी जल्दी comment करके बता दो क्या हो सकता है इसका आंसर। हाथ, पैर, मुंह, क्या हो सकता है? मुझे लगता है मेरा पेट, क्योंकि कोई मुझे अगर गुदगुदी करता है तो बहुत ही ज्यादा तेज गुदगुदी होती है। मुझे लगता है मेरा पेट ही है और पेट के ऊपर होती है स्किन, मतलब स्किन। इसका आंसर है स्किन।
बिल्कुल सही जवाब, बहुत बढ़िया।
क्या मैंने सही में सही दे दिया?
हाँ, तुमने बिल्कुल सही जवाब दिया। अब तुम आगे जा सकते हो।
तो गाइस मैंने यहाँ पर तीन तीन सवालों के जवाब बिल्कुल सही दे दिए हैं। अब बारी आ चुकी है अपने अगले क्वेश्चन की।
अरे बेटा, तुम्हारे अगला क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे बड़ा आइलैंड कौन सा है? जल्दी बताओ।
आइलैंड लक्षद्वीप।
अरे बच्चे, इंडिया का नहीं, दुनिया का। तुम्हारे पास आखिरी मौका है, अगर गलत जवाब दिया तो तुम्हें हल्की मुंडी नहीं मिलने वाली।
अरे काइजर, दुनिया का सबसे बड़ा आइलैंड, आइलैंड आइलैंड आइलैंड, कौन सा आइलैंड है, कौन सा आइलैंड है? हाँ, ग्रीनलैंड।
बच्चे, क्या तुम लॉक करना चाहोगे इसको आंसर को?
अरे अंकल ऐसा क्यों पूछ रहे हो? आ, क्या ग्रीनलैंड है क्या? चलो अब बोल दिया तो यही कर लेते हैं। हाँ अंकल लॉक कर दो।
ओके बच्चे, लॉक कर दिया। और ये क्या सही जवाब।
क्या सही में सही जवाब? अरे अंकल तो फालतू में डरा क्यों रहे थे? और गाइस और अभी आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब दे दिए अपने फोर्थ क्वेश्चन का। अब सिर्फ दो क्वेश्चन बचे और वो हल्की मुंडी हमारी होने वाली है। तो अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर मेरे से पहले आ जाए तो जल्दी जल्दी comment करके बता देना, मैं चुपचाप देख लूंगा।
आ जाओ बच्चे, अब बारी है तुम्हारे अगले क्वेश्चन की। तो मुझे बताओ, कंप्यूटर का ब्रेन किसको बोला जाता है?
कंप्यूटर का ब्रेन भी होता है? अरे ये कैसा कैसे सवाल पूछ रहे हैं, मुझे तो कुछ समझ नहीं रहा। अरे कैसर जल्दी जल्दी comment करके बताओ कंप्यूटर का ब्रेन किसको कहते हैं, ताकि मैं चुपचाप आंसर देख सकूं। रुक जाओ मैं साइड में जाता हूं। अंकल रुको, सोच रहा हूं सोच रहा हूं। अरे कैसर जल्दी जल्दी comment कर दो, और अगर आपको इसका आंसर नहीं आता तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो ताकि मुझे इसका आंसर आ जाए। जल्दी जल्दी लाइक और सब्सक्राइब करो या फिर इसका आंसर comment करो। और ये क्या मुझे मिल गया, इसका आंसर है सीपीयू।
बहुत बढ़िया बच्चे, कंप्यूटर के ब्रेन को सीपीयू कहते हैं। अब तुम्हारा आखिरी क्वेश्चन।
और गाइस आप देख सकते हो सारे के सारे क्वेश्चंस का जवाब देते देते हम लोग आ चुके हैं अपने आखिरी क्वेश्चन पर। मुझे लगता है ये सही में बहुत ही ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन होने वाला है। बताओ अंकल, क्या क्वेश्चन है?
ओके, तो तुम्हें यहाँ पर आंसर करना पड़ेगा दो दो क्वेश्चन को।
क्या दो दो क्वेश्चन?
हाँ, सबसे पहला क्वेश्चन, जो भी ये वीडियो देख रहे हैं, क्या उन्होंने लाइक और सब्सक्राइब कर दिया?
अरे ये मुझे कैसे पता होगा? अरे गाइस ये तो आप सबको बताना पड़ेगा कि आप सबने लाइक और सब्सक्राइब किया है कि नहीं। जल्दी जल्दी लाइक और सब्सक्राइब करो और comment में लिखो यस। अगर आप नहीं लिखोगे तो आगे हम नहीं बढ़ पाएंगे। तो जल्दी जल्दी लाइक और सब्सक्राइब करके comment में लिखो यस, लाइक और सब्सक्राइब कर दिया है।
अगर सब लाइक और सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो हम अगले क्वेश्चन पर नहीं जा पाएंगे।
अरे अंकल आप टेंशन मत लो, सब के सब कर देंगे। गाइस जल्दी जल्दी कर देना।
चलो अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। तो ये तुम्हारा आखिरी क्वेश्चन होने वाला है इस hulk की मुंडी को जीतने के लिए। तो क्या तुम तैयार हो?
अरे मैं तो बिल्कुल तैयार हूँ, बताओ बताओ।
तो मुझे बताओ, एक ऑक्टागन में कितने साइड होते हैं?
क्या क्या क्या, कौन सा गन?
ऑक्टागन, ऑक्टागन।
ऑक्टोपस?
नहीं नहीं नहीं, ऑक्टागन।
ऑक्टागन। अब ये ऑक्टागन क्या होता है? मैंने ऑक्टोपस सुना है।
बच्चे, उसके कितने साइड होते हैं?
अरे मुझे क्या पता ऑक्टागन होता क्या है, मुझे तो ये भी नहीं पता। पर गाइस ये ऑक्टोपस के साथ में राइम कर रहा है और ऑक्टोपस के होते हैं आठ पैर, तो मुझे लगता है इसका आंसर आठ हो सकता है। अंकल एट, इसका आंसर है एट।
ये कैसे हो सकता है? तुम तो, तुम तो
क्या मैं हार गया? ऐसा कैसे हो सकता है?
नहीं, तुम जीत चुके हो।
क्या? अरे अंकल सही में?
अरे ये क्या कर रहे हो? हट हट हट।
अरे थैंक यू अंकल. तो गाइस अभी आप देख सकते हो हमने इसका बिल्कुल सही जवाब दे दिया है। और गाइस ये hulk की मुंडी हमारी हो चुकी है। चलो फटाफट से इसको पंच करते हैं। थ्री टू वन, ये, ये ले। और गाइस आप देख सकते हो मैं तो यहाँ पर बहुत ही ज्यादा खतरनाक hulk में अपग्रेड हो चुका हूँ। ये कितना ज्यादा खतरनाक लग रहा है। रुक जाओ अभी मैं आपको जंप करके दिखाता हूँ। थ्री टू वन, ये बहुत ही ज्यादा बड़े बड़े जंप ये कर रहा है। मुझे लगता है अब हम अपनी फैमिली को आराम से बचा लेंगे, क्योंकि गाइस मैं यहाँ पर एक बहुत ही ज्यादा खतरनाक मेका hulk में अपग्रेड हो चुका हूं। मुझे अपनी फैमिली को बचाना है। चलो अब तो मैं अपनी फैमिली वालों को बचा कर रहूंगा। मैं आ गया, मैं आ गया। और ये क्या, ये लोग तो लावा में डूबने वाले हैं।
पापा, पापा हमें बचा लो, हम तो लावा में जा रहे हैं।
अरे बेटा, अब हमारे पास टाइम नहीं है, हमें बचा ले।
अरे ये क्या, उन लोगों के पास तो बिल्कुल टाइम नहीं है। लावा बहुत ही ज्यादा पास पहुंच गए। अब गाइस मुझे इस जंप को कैसे भी करके कंप्लीट करना ही पड़ेगा। जल्दी जल्दी comment में लिख दो जंप, क्योंकि गाइस मुझे ये पूरा का पूरा जंप कंप्लीट करना है। चलो यहाँ पर बिल्कुल तैयार हो जाते हैं। इस बार तो हम जंप अपना कंप्लीट करके रहेंगे। थ्री टू वन, भागो।
आ गया आ गया, मैं तो आ गया। अरे बचाओ! अरे ये क्या, मैं तो कितना ज्यादा पास पहुंच चुका था पर मैं इनको यहाँ पर नहीं पकड़ पाया।
अरे बेटा, मुझे नहीं लगता तुम हमें बचा पाओगे, हम जा रहे हैं, हम जा रहे हैं।
अरे नहीं नहीं नहीं, ऐसा मत बोलो, मैं आपको बचा कर रहूंगा। अरे काइजर ये क्या हो गया, मैंने तो सोचा था मैं अपनी फैमिली को इस खतरनाक से hulk से बचा ही लूंगा, पर काइजर ये hulk भी कमजोर निकला, ये भी बड़े बड़े जंप नहीं कर पा रहा। इतने बड़े जंप भी काफी नहीं है अपनी फैमिली वालों को बचाने में। वो ऑलरेडी लावा के बहुत ही ज्यादा पास पहुंच चुके हैं, तो इसका मतलब हमारे पास टाइम बहुत ही ज्यादा कम है। लावा कभी भी उनकी बॉडी तक पहुंच जाएगा और वो सब के सब मर जाएंगे। तो जल्दी जल्दी चलते हैं, अपग्रेड होते हैं दुनिया के सबसे खतरनाक hulk में।
तुम्हारा स्वागत है इस खतरनाक से चैलेंज में। इस चैलेंज में तुम्हें ये hulk की मुंडी मिलने वाली है पंच करने के लिए, पर इस मुंडी को पंच करने से पहले तुम्हें ये पूरा का पूरा चैलेंज कंप्लीट करना पड़ेगा। ये चैलेंज बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। बीच में आने वाले बहुत सारे ऑब्स्टिकल्स, सारे ऑब्स्टिकल्स को क्रॉस करते करते तुम्हें पहुंचना पड़ेगा फिनिशिंग लाइन पर। और अगर तुम गलती से फिनिशिंग लाइन पर पहुंचते हो तो तुम्हें ये hulk का हेड मिलने वाला है।
तुम टेंशन मत लो iron man, मैं इसको अभी के अभी खत्म करके दिखाता हूँ।
रुक जाओ, किसने बोला तुम अकेले करने वाले हो? वेनम भी करेगा।
अरे ये वेनम कहाँ से आया?
ही ही ही, सबसे पहले मैं ही आया और इस hulk की मुंडी को मैं ही पंच करूंगा और अपग्रेड हो जाऊंगा। बाय बाय हल्कू।
अरे ये कैसे हो सकता है, ये वेनम का बच्चा लास्ट में कैसे आ गया?
तुम दोनों के बीच में ये कंपटीशन होने वाला है। जो भी फिनिशिंग लाइन पर पहुंचेगा उसको hulk की मुंडी मिलने वाली है।
हा हा हा, मैं ही पहुंचूंगा, ये hulk मोटा कभी नहीं पहुंच पाएगा।
अरे काइजर जल्दी जल्दी comment कर दो बैड लक टू वेनम, क्योंकि मुझे नहीं पता था ये आने वाला है। मैंने तो सोचा था मैं अकेला इस चैलेंज को करने वाला हूं, तो जल्दी जल्दी बैड लक टू वेनम यहाँ पर comment कर देना ताकि ये जल्दी से गिर जाए।
हा हा हा, बच्चे मैं नहीं गिरने वाला, गिरेगा तो तू जब मैं अपग्रेड हो जाऊंगा एक खतरनाक वेनम में। अरे मुझे बचाओ, अरे अरे ये क्या हो रहा है?
बहुत बढ़िया, गिर जा गिर जा गिर जा। अरे कैसे comment में बैड लक लिखते रहना, क्योंकि जितना ज्यादा बैड लक लिखोगे उतना ज्यादा ये मार खाने वाला है।
बच्चे अब देख मैं क्या करता हूँ, मैं इस चैलेंज को जीत कर दिखाऊंगा। हट जाओ सबके सब, मैं इस चैलेंज को जीतने वाला हूँ। ये फैन मेरा कुछ नहीं कर सकते। ही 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 हा, मैं तो ये चैलेंज जीत कर रहूंगा, मुझे कोई नहीं रोक सकता। अरे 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 ये क्या हो गया, मुझे बचाओ।
और गाइस आप देख सकते हो वेनम यहाँ से सीधा गिर चुका है और हो चुका है डिस्क्वालीफाई।
बच्चे वेनम तो गिर गया, पर तुम्हें जीतना पड़ेगा।
अरे iron man तुम टेंशन मत लो, मैं तो जीतने ही वाला हूं। तो गाइस जल्दी जल्दी गुड लक comment कर दो। अगर आप गुड लक comment नहीं करोगे तो मैं नहीं जीत पाऊंगा, क्योंकि आपके बैड लक की मदद से वेनम गिर गया। अब आपके गुड लक की मदद से मैं जीतने भी वाला हूं। तो फटाफट से यहां से अपनी बाइक को कुदाते, सारे ऑब्स्टेकल से बचते बचाते हमें पहुंचना पड़ेगा फिनिशिंग लाइन पर। इस फुटबॉल को नीचे गिराएंगे, रुक जाओ, इस फुटबॉल को भी अपने साथ लेकर चलूंगा। चल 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 चल, इधर मत जा, इधर मत जा, इधर जा, इधर चलो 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 चलो। और गाइस ये फुटबॉल तो जाती जा रही है। अरे ये तो पीछे आ रही है। काम करते इस वाले को लेकर चलते हैं, हम इसको भी फिनिशिंग लाइन पर पहुंचा कर रहेंगे। अरे ये, ये क्या हो गया, मुझे लगा मैं ही नीचे गिर जाऊंगा। अरे गाइस अभी इस फुटबॉल की वजह से मैं ही नीचे गिर जाता, पर हमें यहाँ पर बचना पड़ेगा। बढ़िया जंप करके हम लोग फुल स्पीड में आगे बढ़ते जा रहे हैं। जल्दी जल्दी लाइक और सब्सक्राइब करते रहो, गुड लक comment कर देना, वरना मैं नीचे गिर जाऊंगा। ये लो नंगे अंकल। और गाइस आप देख सकते हो अभी हम आते जा रहे हैं। वेनम यहीं पर गिरा था, हमें बिल्कुल भी नहीं गिरना, हमें पहुंचना पड़ेगा फिनिशिंग लाइन पर। बचाओ, ये क्या, मेरी बाइक कहाँ उड़ गई? इस फैन ने तो मेरी बाइक ही हवा में उड़ा दी। अब लगता है मुझे पैदल जाना पड़ेगा। तो गाइस फटाफट से भाग भाग कर चलते हैं। एक सेकंड, मेरी बाइक वापस आ गई। फटाफट से चल के अपनी बाइक वापस से ले लेते हैं। ये फैन सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। अब ये क्या कर रहा है, रुक जा। अभी हम वापस से बाइक पर आ चुके हैं। इस फैन के यहाँ से निकल जाएंगे। हमें फिनिशिंग लाइन पर कैसे भी करके जल्दी से जल्दी सबसे पहले पहुंचना ही पड़ेगा। और गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर बाइक चेंज करने की बारी आ चुकी है। हम जाने वाले हेलीकॉप्टर में बाकी की फिनिशिंग लाइन पर। फटाफट से इसको हवा में उड़ा लेते हैं। तो आपके पास ये आखिरी मौका मिलने वाला है लाइक और सब्सक्राइब करने का और comment में लिखने का गुड लक hulk. तो जल्दी जल्दी कर दो, आखिरी मौका है। फैन ने मुझे मारी ठोकर, अभी मुझे यहाँ पे बैलेंस करना पड़ेगा। अगले वाले अगले वाले टायर में से भी निकलना पड़ेगा। चलो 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 फटाफट से निकल लेते हैं, बिना नीचे गिरे बिना टकराए। और गाइस अभी हम इसमें से भी निकल चुके हैं। अब गाइस हमें जाना है फिनिशिंग लाइन पर। सामने फिनिशिंग लाइन आ चुकी है और गाइस हमारा हेलीकॉप्टर वहां पर पहुंचने वाला है। चलो कूद जाते हैं, बचाओ। और गाइस ये क्या, हमारा हेलीकॉप्टर तो आगे जा चुका है और मैंने बहुत ही बढ़िया लैंडिंग कर ली है सीधा फिनिशिंग लाइन पर।
बहुत बढ़िया बच्चे, तुमने ये चैलेंज कंप्लीट कर दिया।
तो गाइस चैलेंज मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर दिया। इसका मतलब ये hulk की आखिरी मुंडी भी मुझे मिल चुकी है और इसको पंच करने के बाद हम लोग यहाँ पर अपग्रेड होने वाले हैं। तो क्या आप लोग सब तैयार हो अपग्रेड होने के लिए? जल्दी जल्दी comment करो अपग्रेड hulk और इसको हम पंच मारते हैं। 3 2 1 ये ये ले। और गाइस ये क्या, मैं यहाँ पर अपग्रेड हो चुका हूँ एक खतरनाक से hulk में। ये hulk तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक लग रहा है। इसके विंग्स है, चार चार हाथ हैं और इसके पैरों में भी बहुत ही ज्यादा पावर लग रही है बड़े बड़े जंप करने के लिए। हमें जल्दी से जल्दी अपनी फैमिली वालों को बचाना है, तो चलो उनको चलकर बचाते हैं।
अरे मुझे नहीं लगता हम बचने वाले, हम लोग मर जाएंगे।
ए, पापा हमें बचाने नहीं आए,
मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ, मुझे जल्दी से जल्दी पहुंचना पड़ेगा फुल स्पीड में। मैं आ गया।
पापा पापा मुझे बचा लो।
अरे बेटा हम मरने वाले हैं।
या, ये लो, पूरी की पूरी वैन को ही हमने यहाँ पर उठा लिया है और अपनी पूरी फैमिली वालों को बचा लिया है। चलो इनको लेकर चलते हैं।
अरे पापा आपने हमें बचा लिया, आपने हमें बचा लिया।
और गाइस आप देख सकते हो हमने अपनी फैमिली वालों को फाइनली उस खतरनाक से लावा से बचा लिया है।
अरे बेटा मैंने तो सोचा था तुम हमें नहीं बचा पाओगे।
पापा आपने हमें बचा लिया, हाँ तुमने मुझे बचा लिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
और गाइस फाइनली इसी के साथ हमने अपनी फैमिली को पूरा सक्सेसफुली बचा लिया है बिना किसी दिक्कत के। और साथ ही में मैं यहाँ पर अपग्रेड हो चुका हूँ एक खतरनाक से hulk में। ये hulk सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, मुझे तो बहुत ही ज्यादा मजा आ गया अपनी फैमिली को बचा के और अपग्रेड होके। तो गाइस आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको आज वीडियो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, पता नहीं लगी वीडियो फटाफट से comment करके बता दो। और गाइस इंस्टाग्राम और डिस्कॉर्ड डिस्क्रिप्शन में वहां पे जाके ज्वाइन और फॉलो करना। और गाइस हम लोग मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।